मुख्यमंत्री के कुर्सी पर चिपक कर वो इस तरह बैठे हुए हैं जैसे लग रहा है कि उनके पिछवाड़े में फेविकोल लगा दिया गया है। राष्ट्र की जो सरकार है, महाअघाड़ी की जो सरकार है, आप पप्पू को देखते होंगे, इसका एक ही काम बचा है, रोज सुबह में उठो, जिस दिन मौका मिले दो चार मीडिया वाले को बुलाओ और नरेंद्र मोदी जी के छवि को खराब करने का, बदनाम करने का असफल प्रयास करो। क्या करता है वो? जो मन में आता है बोलता है। कभी भारत की तुलना लीबिया से करता है, कभी इराक से भारत की तुलना करता है, कभी भारत के यशस्वी प्रधानमंत्री की तुलना गद्दाफी से करता है।
सुभाष भाई, जिस तरह से महाराष्ट्र की पॉलिटिक्स में इस समय बहुत बड़ा क्राइसिस चल रहा है, उद्धव ठाकरे मीटिंग ले रहे हैं अनिल देशमुख के साथ, लेकिन अनिल देशमुख को हटा नहीं रहे हैं। क्या वजह है कि उद्धव ठाकरे अनिल देशमुख को बाहर नहीं निकाल पा रहे हैं?
जिस इंसान ने एक भी स्टेटमेंट नहीं दिया, और कल आपने शरद पवार का स्टेटमेंट देखा होगा, उन्होंने स्पष्ट शब्दों में बोल दिया कि नहीं, कोई दोषी नहीं है अनिल देशमुख का, क्यों इस्तीफा, इस्तीफा का सवाल ही नहीं उठता। तो इसका मतलब कि कहीं ना कहीं पर मौन सहमति उद्धव ठाकरे की भी है। तो जब जहां पर भैया मौन सहमति है वहां पर वो क्यों इस्तीफा मांगेंगे? और रही बात सौ करोड़ वाला जो बात सब कर रहा है, हर एक मीडिया कर रही है, आप हमें एक बात बताइए, जहां पर सिर्फ गृह मंत्रालय से हर एक महीना सौ करोड़ की उगाही का बात हुआ हो, क्या आपको लगता है पत्रकार महोदय कि एक ही जगह से पैसा आता होगा? जितने सारे काबीना हैं, जितने सारे कैबिनेट हैं, जितने अलग-अलग पोर्टफोलियोज हैं, हर एक जगह पर कुछ ना कुछ रकम तय किया गया होगा। और पैसा तो जब महाअघाड़ी की सरकार है तो कुछ पैसा शिवसेना के पास भी पहुंचता होगा, एनसीपी के पास भी पहुंचता होगा, और 24 अकबर के पप्पू के दरबार में भी पहुंचता होगा। तो क्यों लोग आवाज उठाएंगे? अगर मिल बांटकर लूट कर खाए हैं तो कहीं ना कहीं उनके मन में विश्वास है कि एक को अगर हम पकड़ेंगे, एक का टांग खींचने का कोशिश करेंगे तो सबके कैरेक्टर को, सबके चरित्र का चित्रण हो जाएगा यहाँ पर। तो ये सिर्फ अनिल देशमुख को नहीं बचाया जा रहा है। अनिल देशमुख तो एक प्यादा है, वो मोहरा है, उसके पीछे कितने बड़े-बड़े लोग शतरंज के इस बिसात पर बैठकर खेल खेलने का कार्य कर रहे थे, उन बादशाहों को देखने का और समझने का कोशिश कीजिए, उन लोगों को बचाने का कार्य किया जा रहा है। और उद्धव ठाकरे भी उनमें से एक बादशाह हैं। मुख्यमंत्री के कुर्सी पर चिपक कर वो इस तरह बैठे हुए हैं जैसे लग रहा है कि उनके पिछवाड़े में फेविकोल लगा दिया गया है, कुछ भी हो जाए उठ ही नहीं सकते हैं उससे। तो जिसके पिछवाड़े में फेविकोल लगा दिया गया है वो तो अपने आप को वहां पर चिपकाने के लिए और दिखाने के लिए कि मेरा फेविकोल कितना स्ट्रांग है, वो तो येन केन प्रकारेण कोई भी ऐसा कार्य करेगा कि कुछ भी हो जाए हमें यहाँ पर चिपक कर बैठे रहना है।
यानी आपके कहने का मतलब ये है कि अनिल देशमुख को इसलिए नहीं निकाला जा रहा कि अनिल देशमुख के पास बहुत सारे राज हैं इन नेताओं के।
बिल्कुल बिल्कुल। और ये चर्चा जब मैं आपसे कर रहा हूं तो ऐसा नहीं है कि मैं सिर्फ सौ करोड़ की उगाही का चर्चा कर रहा हूं। आप या हम भूल सकते हैं क्या अप्रैल 2020 में जो पालघर के संतों के साथ हुआ था, ये तमाम लोग जो पहलू और अखलाक के नाम पर छाती पीटने लगते हैं, एक भी लोगों ने कोई बयान दिया था? सब लोग उस मॉब लिंचिंग को ऐसा दर्शाने का कोशिश किया कर रहे थे कि गलती से ये घटना हो गया। पहले तो कोई एक्सेप्ट नहीं कर रहा था।
इल्ज़ाम लगाना चाहे उन पूज्य संतों पर कि ये बच्चा चोरी गिरोह के सरगना थे और उसके सदस्य थे। वहाँ से जब ये कार्य में सफल नहीं हो पाए तो उन्होंने उसको दूसरा रूप देना चाहा। और जितने सारे बॉलीवुड के लोग बैठे हुए हैं, किसी ने किसी भी तरह का बयान उस पर नहीं दिया। पालघर केस के बाद दिशा सालियान का मिस्टेरियस सुसाइड केस, ये जितने सारे तमाम लोग हैं सब मुंबई पुलिस को, महाराष्ट्र पुलिस को डिफेंड करने का कार्य किए। सुशांत सिंह राजपूत केस, सबसे ज्यादा अगर महाराष्ट्र पुलिस को कोई डिफेंड करने का कार्य और कोशिश कर रहा था तो उस शख्स का नाम अनिल देशमुख था। स्पष्ट आकर इगोइस्टिक होकर बोलता था, एकदम एरोगेंट होकर, उसका एरोगेंस झलकता था उसके चेहरा से, बोलता था कि पुलिस अपना कार्य कर रही है और मुझे मुंबई के पुलिस कमिश्नर पर बहुत भरोसा है। कौन थे मुंबई के पुलिस कमिश्नर? परमबीर सिंह ही थे। उस मुंबई के पुलिस कमिश्नर पर आपको बहुत ज्यादा भरोसा था जिस मिस्टेरियस सुसाइड केस को पूरे देश की जनता मर्डर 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 बता रही थी, और आज अचानक से जब आपका, आपके मंत्रालय का, आपके डिपार्टमेंट का काला चिट्ठा उस कमिश्नर ने खोलने का कार्य किया, जुर्रत किया, उसमें आपको दाग दिखने लगा। तो कहीं ना कहीं ये सारे लोग एक ही थाली के चट्टे। मैं तो अगर मेरा आप स्टेटमेंट इंडिविजुअल लें तो मैं परमबीर सिंह को भी पा, पाक साफ नहीं बताता हूं, क्योंकि उसने भी जब वो मुंबई पुलिस के कमिश्नर थे तो कहीं ना कहीं से सचिन वाजे का पक्ष रखने का कार्य किया। और क्यों? मुंबई पुलिस कमिश्नर का मतलब होता है कि वो पूरे स्टेट के पुलिसिंग का हेड है। हमारे बिहार में डीजीपी बोला जाता है, तो यहाँ पर कोई डीजीपी रैंक नहीं होता है, यहाँ पर पुलिस कमिश्नर ही सर्वे सर्वा होता है। अब एक पुलिस अधिकारी जो कि डायरेक्ट डीसीपी भी ना हो, direct DCP in the sense कि उसने महाराष्ट्र पुलिसिंग सर्विस कमीशन का कोई एग्जाम नहीं क्रैक किया हो, और वो रायगढ़ के एसपी को, अब मैं आपको अर्नब गोस्वामी के केस में लेकर जाना चाहता हूं। जब अर्नब गोस्वामी को अरेस्ट करने का कार्य किया गया तो उसका नेतृत्व सचिन वाजे कर रहे थे, और रायगढ़ की जो पुलिस थी अर्नब गोस्वामी के पूरे मीडिया ट्रायल का ब्रीफिंग नहीं कर रही थी मीडिया के सामने। ये मैटर जब सचिन वाजे के पास पहुंचा तो उसने रायगढ़ पुलिस के एसपी को नहीं, एसपी के जो सीनियर ऑफिसर थे उसको डायरेक्शन दिया कि आप मीडिया को ब्रीफिंग कीजिए। अब इमेजिन कीजिए कि एक आईपीएस ऑफिसर को जब एक सब इंस्पेक्टर रैंक का, एक इंस्पेक्टर रैंक का इंसान फोन करके और उसको आदेश जारी करे तो वो कैसा जिंदगी जीता होगा और एसीपी डीसीपी को क्या समझता होगा अपने आगे। कहीं ना कहीं परमबीर सिंह उसमें दोषी थे। बिल्कुल अनिल देशमुख ने 16 साल के उसके कार्य के बाद, और मैंने अपने जिंदगी में पहला बार देखा कि कोई इंसान 2008 में स्वेच्छा से इस्तीफा लिया हो, उसको आप कोविड तो एक बहाना था, कोविड एक बहाना था, इन्हें असल रूप में वैसे भ्रष्ट अधिकारियों को सामने लाना था जो कहीं मैं मैं एक आर्टिकल पढ़ रहा था, सचिन वाजे के साथ अगस्त 2020 के आसपास की घटना है, पैनाडेमिक के समय जब 18 पुलिस वाले अलोंग विद सचिन वाजे जब इनको फिर से लाया गया तो पता है वो लोग क्या बोले कि हमें पता था कि क्या होता है और हमने अपने स्टेटस को लो प्रोफाइल कर लिया था। लेकिन सचिन वाजे जैसे ही फर्स्ट डे एंट्री मारा, इतना इंपॉर्टेंट डिपार्टमेंट उसको सौंपा गया गृह मंत्रालय का, जो कि किसी ऐसे तेज तरार पुलिस ऑफिसर को सौंपा जाता है जिसके सर्विस कैरियर में कोई दाग ना लगा हो। ऐसा डिपार्टमेंट सौंपा गया सचिन वाजे को। कौन था इसके पीछे? परमबीर सिंह और अनिल देशमुख। और आप इमेजिन कीजिए, ये महाराष्ट्र की जो सरकार है, महाआघाड़ी की जो सरकार है, आप पप्पू को देखते होंगे, इसका एक ही काम बचा है, रोज सुबह में उठो, जिस दिन मौका मिले दो चार मीडिया वाले को बुलाओ और नरेंद्र मोदी जी के छवि को खराब करने का, बदनाम करने का असफल प्रयास करो। क्या करता है वो? जो मन में आता है बोलता है। कभी भारत की तुलना लीबिया से करता है, कभी इराक से भारत की तुलना करता है, कभी भारत के यशस्वी प्रधानमंत्री की तुलना गद्दाफी से करता है, बताता है कि गद्दाफी भी, सद्दाम हुसैन भी चुनाव लड़के आता था। इन इन लोगों के मुंह पर आज काली, मुंह पर आज टेप क्यों लगा हुआ है? हम हमें उसका भी जवाब चाहिए। और हमें एक बात बताइए, आप जीडीपी का रोना रो रहे थे, खूब जीडीपी का रोना रो रहे थे, आप अर्थव्यवस्था का रोना रो रहे थे। भाई साहब, ग्लोबल पैंडेमिक सिर्फ भारत में ही नहीं आया था, ये पूरे विश्व को प्रभावित किया, तबाह किया। आप यही कर रहे थे। मोदी जी ने बोला था कि आपदा में अवसर खोजिए, तो आपने आपदा में ऐसा अवसर खोजा कि सीधे लिस्ट बना दिए कि 1750 बार रेस्टोरेंट है तो कहां से कितनी उगाही करनी है। बाहर आपदा में अवसर खोजना।
चलिए, तो अवसर की बात हो गई, लेकिन सुभाष भाई ये जानना बहुत ज़रूरी हो गया है क्योंकि जिस तरह से परमबीर सिंह सुप्रीम कोर्ट गए, सुप्रीम कोर्ट ने उनकी पीआईएल डिसमिस कर दी और बॉम्बे हाई कोर्ट भेज दिया। शिवसेना वाले, एनसीपी वाले बड़े खुश हो रहे हैं।
देखिए, इसमें खुश होने की कोई बात नहीं है। मैं आपको स्पष्ट एक बात बता देना चाहता हूं कि जो भी भारत के कॉन्स्टिट्यूशन को पढ़ेंगे, जो भी कॉन्स्टिट्यूशनल लॉज को पढ़ेंगे, वहां पर आपको स्पष्ट रूप से मेंशन किया गया है कि कुछ ही ऐसे पॉइंट्स हैं जिसका डायरेक्ट सुप्रीम कोर्ट में हियरिंग हो सकता है। मतलब सीधे आप अपीलिंग के लिए सुप्रीम कोर्ट जा सकते हो, वरना स्टेप बाय स्टेप एक काम हो सकता है। लेकिन किसी भी केस को आप हाई कोर्ट के पास सुनवाई के लिए लेकर जा सकते हो। तो सुप्रीम कोर्ट ने कुछ भी गलत नहीं किया है। सुप्रीम कोर्ट ने, सुप्रीम कोर्ट को at the end of the न्यायालय पर भरोसा है। बॉम्बे हाई कोर्ट को जैसे ये लोग न्यायालय का अवहेलना करके सुप्रीम कोर्ट से अगर कोई डिसीजन बीजेपी के पक्ष में आता है या सरकार के पक्ष में आता है तो ये लोग बोल देते हैं कि जज बिके हुए हैं, जस्टिस बिके हुए हैं। उस सेम स्टेटमेंट हम लोग नहीं दे सकते हैं, क्योंकि हमें न्यायालय पर और न्यायिक प्रणाली पर पूर्ण रूप से भरोसा है। हमें पता है कि न्यायालय कितने इंडिपेंडेंट स्तर से काम करता है और लोगों को, जो प्रभावित लोग होते हैं, उनको न्याय दिलाने का कार्य करता है। लेकिन जो प्रश्न आपने किया कि क्यों सुप्रीम कोर्ट ने रिजेक्ट किया, सुप्रीम कोर्ट ने जो डायरेक्शन दिया बॉम्बे हाई कोर्ट को, ये डायरेक्शन उसने बॉम्बे हाई कोर्ट को इसलिए दिया क्योंकि जब आप संविधान के संस्करण को पढ़ेंगे तो कहीं ना कहीं आपको पता चल जाएगा, वहां पर क्लियर रूप से मेंशन किया गया है कि बहुत सारे ऐसे मैटर होते हैं which can not be directly file to Supreme Court for hearing. आपको हाई कोर्ट आप जा सकते हो, एक प्रक्रिया है, या तो व्यवहार न्यायालय जाओ, सिविल कोर्ट जाओ, या उच्च न्यायालय जाओ, या उच्चतम न्यायालय जाओ, लेकिन उच्च न्यायालय के बाद ही आप उच्चतम न्यायालय पहुंच सकते हो। हाँ, कुछ ऐसे केसेस जरूर होते हैं जो जस्टिस के स्वविवेक के द्वारा, बात को समझने का कोशिश कीजिएगा, जो न्यायमूर्ति बैठे होते हैं उनके स्वविवेक के द्वारा सुप्रीम कोर्ट के अपील में, हियरिंग में पीआईएल के तौर पर प्रस्तुत किया जा सकता है। लेकिन जहां पर सुप्रीम कोर्ट को लगता है कि नहीं, ये मैटर को सीधे हम संस्थागत तरीके से उच्च न्यायालय के पास हियरिंग के लिए रख सकते हैं, तो ये न्यायालय को अधिकार है, न्यायपालिका को अधिकार है। और आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ने और ऑनरेबल जजेस ने उसी का पालन करते हुए इस केस को बॉम्बे हाई कोर्ट के पास भेजा। और मुझे पूर्ण रूप से विश्वास है कि आने वाले समय में ये जो काला चिट्ठा है एनसीपी का, उद्धव ठाकरे का, पप्पू का, अनिल देशमुख का और यहाँ तक कि परमबीर सिंह का भी, ये बहुत जल्दी जनता जनार्दन के सामने होगा।